Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों आप सबको जो है वो बिटकॉइन के नए ऑल टाइम हाई की बहुत बहुत बधाई हो। ओके, अब ऑल टाइम हाई तो बन चुका है, लेकिन ये हाई कितना हाई और जाने वाला है वो जानेंगे। ओके, उसके अलावा WarrenBuffett साहब 300 बिलियन डॉलर्स के कैश पे बैठे, सोच के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ओके, सो अब इतने कैश पे बैठे, क्यों कैश पे बैठे? बाइंग अपॉर्चुनिटी आने वाली है, मार्केट गिरने वाला है, क्या होने वाला है, सब जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए बिना वक्त जाया किए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये लिस्ट दिखाना चाहता हूँ वीडियोस की। I know आप व्यूज देख रहे हो, कमेंट्स देख रहे हो, ठीक है, इतना फर्क नहीं पड़ता है, बट आप एक चीज देखो, इसमें से जितने भी altcoins हम लोगों ने मेंशन किए हैं ना, ओके, और ये कब कब के वीडियोस है आप देख सकते हो, इनकी रिकॉर्डिंग डेट्स जून जुलाई जो भी, भैया हर किसी ने जो है वो जबरदस्त रिटर्न्स दिए। चाहे आप पाइथ देख लो, आज कितना 42 सेंट्स के ऊपर चल रहा है। ओके, वी चेन देख लो, चिलीज देख लो, DOGE कॉइन की तो भैया मैं बात करूंगा ही नहीं, वो मैं बात करूंगा तो शायद वो लोग जो पहली बार इस चैनल पे आए और जिन्होंने ये वीडियो नहीं देखा वो थोड़ा फूट फूट के रोएंगे। ओके, हम लोगों ने कुछ 5 सेंट्स के अराउंड जो है वो पांच साढ़े पांच सेंट्स के अराउंड उसको बाय करना शुरू किया था। फिलहाल अगर आप देखोगे तो भैया 22 सेंट्स के पास बैठा है, फोर एक्स गेन्स। और वीडियो कब का है? अक्टूबर का। सो अगेन इसीलिए ना, अगर आप जो है वो रेगुलरली चैनल को फॉलो नहीं कर रहे हो तो आपको रेगुलरली चैनल को फॉलो करना चाहिए। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्केट के साथ जुड़े रहो। अब देखो मैंने भी हमारी जो फ्रिक्वेंसी है ना वो हफ्ते में एक बार कर दी। क्यों? क्योंकि हमें थोड़ा लॉन्ग टर्म विजन देखना है, ना कि Day Trading. ओके, तो चलिए अब चलते हैं सबसे पहले सबसे बड़ी खबर के ऊपर, जिसका नाम है भैया बिटकॉइन का न्यू ऑल टाइम हाई अस्सी हजार डॉलर्स के अराउंड जो है वो बिटकॉइन बैठा है। अब ये जो है ना चार्ट, आपने अगर मतलब आप पहली बार इस चैनल पे आए हो तो प्रोबेबली आपके लिए नया है, बट अगर आप रेगुलर हो तो आपको पता है ये मेरा फेवरेट चार्ट है। ये मुझे बता देता है कब भाई प्रॉफिट बुक करना शुरू करो और कब जो है वो मार्केट में री एंट्री करो। कोई technicalanalysis की जरूरत नहीं, बड़ा ही स्ट्रॉन्ग इंडिकेटर है। रेड में दिख रहा है तो भैया बाय करो, जब सारी दुनिया बोल रही कि हम तो गए, हमारा तो पैसा गया, और तब जो है बेचना शुरू करो जब सब ये बोले। और अब सब क्या बोल रहे हैं, बिटकॉइन चला हंड्रेड के के ऊपर, अब बिटकॉइन को कोई रोक नहीं सकता। अब ये हमारे लिए क्या सिग्नल है? ठीक है भैया, बिटकॉइन ने अस्सी के बना दिया, बिटकॉइन थोड़ा रुकेगा, अब altcoins की जो है वो चलने की बारी है। प्रॉफिट्स बुक करते रहो, चुपचाप बाहर निकलते रहो।
सिंपल सी बात है, ज्यादा लालच नहीं, मैंने बार बार वही बोला। तुम्हें अमीर बनने के लिए 1000 एक्स कॉइन नहीं चाहिए, 100 एक्स कॉइन नहीं चाहिए, तुम्हें हार्डली 20 से 25 ट्रेड चाहिए जो तुम्हारे पैसे को हर ट्रेड में डबल करे। दैट्स इट, और कुछ नहीं। तुम अगर सौ डॉलर से भी शुरू करोगे और उसको डबल करते रहोगे, भैया तुम अपने आप हिसाब लगा लो कितने ट्रेड्स तुमको चाहिए। पैसा जो है वो सौ डॉलर से हंड्रेड के या एक मिलियन डॉलर बनाने के लिए हार्डली 25 से 30 ट्रेड्स, और कुछ नहीं। सो इसीलिए थोड़ा फोकस करो अच्छे प्रोडक्ट्स पे, थोड़ा फोकस करो टाइम देने पे और पैसा बनाओ। ओके, तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं बिटकॉइन से। सो बिटकॉइन अगर तुम देखोगे तो टेक्निकली बहुत बहुत साउंड। अब सिर्फ एक दिक्कत है यहाँ पे, वो है ये, ओके, आरएसआई जो है उसने अभी तक हाई नहीं बनाया। ये तुम प्रीवियस हाई देख सकते हो, ये नेक्स्ट हाई देख सकते हो। अब तुम कहोगे भाई अभी तो ब्रेकआउट आया, इससे हाई है तो ये ऊपर जा सकता है। अब थोड़ा पीछे चलते हैं, वो है ये जोन। ओके, मैं डरा नहीं रहा हूँ, सिंपल सी बात है। देखो यार मेरा काम क्या है, जब मैंने 50% 60% 100% प्रॉफिट बना लिए, मैं वो प्रॉफिट को बुक करूंगा। और मेरी सलाह रहेगी तुम्हें भी कि भैया धीरे धीरे बुक करो। अब जैसे कि मैं बोल रहा हूँ, डॉज कॉइन हम लोगों ने 5 के 6 सेंट्स पे खरीदा, कहाँ बेचना है 36 सेंट्स के ऊपर बेचा, बाकी जो है अपना बेस अमाउंट जो है वो निकालो, प्रॉफिट राइड करने तो करो, नहीं तो मैं तो कहूंगा प्रॉफिट भी 60% 70% बुक करो, बाकी चलने दो, हमें क्या, राइट। अपना तो जो है वो पैसा कितना बन गया, राइट। अब तुम देखो जब तुमने फोर एक्स कर लिया तो और लालच क्यों। तो यहाँ अगर तुम देखोगे तो बिटकॉइन ने क्या किया, बेरिश डाइवर्जेंस थी, आरएसआई जो है वो वापस ऊपर आई, प्राइस ने एक हायर हाई बनाया, आरएसआई ने लोअर हाई बनाया, उसके बाद क्या हुआ हम सबने देखा। यहाँ क्या हुआ, आरएसआई ने हाई बनाया, परफेक्ट प्राइस ने भी बनाया, फिर उसके बाद आरएसआई गिरता गया, प्राइस ने क्या किया, घूम फिर के आके एक और नया हाई बना दिया, बट आरएसआई कहाँ है, वही नीचे, यहाँ जहां तुम देख रहे हो, इसी स्पॉट पे है, इसी स्पॉट पे है। इसके बाद क्या हुआ वो तुम्हारे सामने है, ठीक है, मैंने खुद से कुछ नहीं बनाया। <laughs> ओके, ये तुम्हारे सामने है। सो इसीलिए मैं कहूंगा कि थोड़ा चार्ट्स को रिस्पेक्ट दो, हिस्ट्री को रिस्पेक्ट दो। पैसा बना लिया है तो प्रॉफिट बुक करो, थोड़ा थोड़ा तो बुक करना शुरू करो, क्यों at the end of the day सब कुछ टेबल पे छोड़ के जाना। परफेक्ट। अब यही जो है ये बंदा भी कह रहा है, ये कहता है यार मैं तो देखो भैया मेरी कंपनी कितनी भी बड़ी हो, मैं 300 बिलियन डॉलर्स लेके जो है वो कैश के ऊपर बैठा हूं, अब मैं सिर्फ वेट करूंगा। अब उसकी बात भी बड़ी सही है, हर चीज जो है वो ऑल टाइम हाई पे चल रही है और तुम कितने हाईज बनाओगे, ठीक है, एक जगह जाके तो टूटोगे। उसने प्रॉफिट बना लिए, अब ये हमेशा टॉप प्रोडक्ट करता है ऐसा नहीं है। ये भाई ने क्या किया, इन्होंने यहाँ पे ये स्टॉक जो है बेचा था, अगर आप थोड़ा जाके पीछे चेक करोगे तो आई थिंक कुछ 160 के 180 के अराउंड इन्होंने अपना एप्पल बेच दिया। अब 180 से वो 226 तक गया, कितने परसेंट प्रॉफिट्स उनके जो है वो मिस हो गए वो आप यहाँ देखो।
बाईस से छब्बीस परसेंट। और ये कोई छोटा अमाउंट नहीं है, क्योंकि अब उसने तो भैया पैसा ही इतना लगाया कि हमारी मतलब सात पुश्ते वो पैसा जब तक देखेंगी उतना प्रॉफिट उसने मिस कर दिया। सो इतना बड़ा अमाउंट वो होता है। लेकिन उसने शायद बाय यहाँ नहीं किया, मतलब हम लोग छब्बीस परसेंट जाते हुए जरूर देख रहे हैं, बट वो भाई ने बाय तो बहुत पुराना किया हुआ, उसने तो कुछ चार पाँच डॉलर्स के अराउंड उसको बाय किया हुआ है। फिर एप्पल ने जाके स्प्लिट भी मार दिया पाँच सौ पे, स्प्लिट मारने के बाद फिर से वो एक सौ अस्सी पे आ गया। अब भी अगर तुम प्रॉफिट बुक नहीं करोगे, राइट, जब सब लोग बोल रहे हैं कि अब एप्पल जो है वो यहाँ से वापस पाँच सौ डॉलर्स पे चला जाएगा, तब तुम प्रॉफिट्स बुक नहीं करोगे। जब तुम देखोगे यार एप्पल की सेल जो है वो टूट रही है लेकिन स्टॉक बढ़ता जा रहा है, मतलब ये कैसे पॉसिबल है कि जब मैं पैसा कमा ही नहीं रहा हूँ तो मेरी वैल्यू बढ़ कैसे रही है। सो ये सब चीजें जब आप देखते हो ना तो आपको समझ में आ जाता है कि भैया यहाँ खतरे की घंटी है। <laughs> ओके। और यही ना अ, कल मैं एक बड़ा अच्छा पॉडकास्ट देख रहा था, उसमें भी ये बंदा, जैसे मैंने आपको बताया वो अभिषेक का सही बंदा है, उसने भी बड़ी जेन्युइन बात बताई, यही सेम चीज। अ, कुछ इन्फोसिस भी ऐसा ही हुआ भैया, वो भी मतलब इतनी जबरदस्त उसकी वैल्यूएशन बढ़ गई तो लोगों ने उनके मालिक को पूछा कि आपने ऐसा क्या किया भैया, कहता हमने तो कुछ नहीं किया, जो रेगुलर कर रहे वही चल रहा है, रेवेन्यू हमारा गिर रहा है, राइट, मार्केट क्यों बढ़ रही, स्टॉक क्यों बढ़ रहा है, किसी को नहीं पता। और उसके बाद क्या हुआ भैया, पूरा का पूरा क्रैश, इन्फोसिस की बाट लग गई। ओके, सो यहाँ पे भी वैसा हो सकता है, सो थोड़ा ध्यान से। लेकिन अपने को तो देखो पैसा बनाना है, राइट। अब पैसा बनाना है तो हम लोग जो है वो altcoins वैसे पकड़ेंगे जो सपोर्ट के पास हो, जहाँ अपने को स्टॉप लॉस समझ में आए, ताकि पैसा बने जाए नहीं। अब वैसे दो altcoins अगर तुम देखोगे तो सबसे पहला है भैया M N T, Mantle token. अब मेंटल टोकन क्यों? क्योंकि तुम देखो दो बड़े एक्सचेंजेस है, दो से चलो जो भी अ, ये दो, इनके बाद तुरंत जो है वो bybit है। अब bybit का मेंटल से क्या लेना देना, वो हमें जो है वो जेमिनाई बताता है भैया, एआई। वो क्या कहता है कि bybit ने मेंटल को बनाया, bybit ने मेंटल को सपोर्ट किया, उसकी मार्केटिंग की। अब अपने लॉन्च पैड के ऊपर भी वो कहता है कि भैया मेंटल लेके आओ तो मैं तुमको जो है वो टोकन और ज्यादा दूँगा। सो मेंटल जो है वो हर जगह bybit पे यूज हो रहा है। और bybit कितना बड़ा एक्सचेंज है वो तुम समझ सकते हो, जैसा कि हम लोगों ने देखा स्पॉट के ऊपर वो तीसरे नंबर पे है, ट्रेडिंग वॉल्यूम एक दिन का छह बिलियन डॉलर्स का है। डेक्सेस के सॉरी डेरिवेटिव एक्सचेंजेस के ऊपर वो दूसरे नंबर पे है, अड़तीस बिलियन डॉलर का जो है वो उसका मार्केट कैप है। ओके, मतलब मार्केट कैप नहीं, सॉरी, ट्रेडिंग वॉल्यूम है। Binance से थोड़ा आधा, लेकिन वैल्यूएशन देखो। ओके, अब वैल्यूएशन समझने की कोशिश करो, Binance की वैल्यूएशन है 91 बिलियन डॉलर्स की, और मेंटल की जो वैल्यूएशन है एमएनटी की, वो भैया दो बिलियन डॉलर्स। मतलब तुम एक एक्सचेंज से, और ये ऐसा नहीं है कि तुम्हें एयर ड्रॉप देने वाले हैं तो इनकी जो है वो वॉल्यूम बढ़ जाएगी। जैसे यहाँ अगर तुम देखोगे तो बड़े सारे एक्सचेंजेस है कि भैया ठीक है ये मैं एयर ड्रॉप करूँगा तो यहाँ इसकी वॉल्यूम बढ़ गई। यहाँ तो ऐसा कुछ नहीं है, राइट। हमें Kucoin पसंद होता था, लेकिन Kucoin से पूरा पैसा जो है वो भैया इसने खींच लिया है। सो अपने पास भी सही टाइम है कि भैया Kucoin से पैसा जो है निकालो और मेंटल के ऊपर चलो। ओके, प्राइस इसका अगर तुम देखोगे तो अस्सी सेंट है। ऑल टाइम हाई उसका जो है वो 1.51 था, उससे अभी भी 46% डाउन है। ऑल टाइम लो से 150% ऊपर है, जो crypto में कोई बड़ी बात नहीं है। ओके, मार्केट कैप बहुत बहुत छोटा, जैसे कि मैंने बोला सिर्फ और सिर्फ तीन बिलियन डॉलर्स के करीब। अब अगर तुम चार्ट देखो, क्योंकि अपना काम सिर्फ फंडामेंटल्स नहीं है, चार्ट देखना भी है। चार्ट में यहाँ क्या हो रहा है, मेंटल भैया यहाँ से शुरू हुआ सपोर्ट से, 54 सेंट से एक हफ्ते में इस टोकन ने जो है वो अड़तीस परसेंट की रैली दे दी। अड़तीस से भी ज्यादा यार, ऑलमोस्ट चालीस परसेंट की रैली। वॉल्यूम में ब्रेकआउट आ गया, लोगों को पता चल गया कि भैया प्राइस यहाँ से जो है वो मुड़ने वाला है। अब कर क्या रहा है वो 79 सेंट्स के ऊपर सेटल हो रहा है। ओके, जैसे ही वो 79 सेंट्स के ऊपर सेटल हो जाएगा, ये वीकली कैंडल यहीं क्लोज हो जाएगी, तुम्हें पता है 80 सेंट से उसको 1.47 सेंट्स पे जाना है। ओके, और जिसका मतलब क्या है, तुम्हारा पैसा जो है वो नियरली डबल। सो ये मेरा एक ट्रेड रहेगा और ये मेरा ट्रेड है। ओके, अब मैं क्या करूँगा, ये वीक के क्लोज होने की वेट करूँगा, क्योंकि अगेन अभी देखो वीकेंड है, गैप्स बने हैं, तो मुझे यहाँ पे एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, जो शायद मैं 73 सेंट्स के अराउंड उसको पकड़ लूँ। और उसके बाद मेरे भाई अपने को कहाँ तक राइड करना है, 1.47 सेंट्स के पास। ओके, फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, अपनी रिसर्च करो, बट ये मेरा ट्रेड है, ये मैं लूँगा और यहाँ मैं पैसे बनाऊँगा। <laughs> ओके, अब ये तो हुआ एक, ठीक है, बुफे साहब कैश पे बैठे, ठीक है, लेकिन अगर मैं स्टॉप लॉस के साथ चल रहा हूँ तो मुझे क्या टेंशन है, राइट। सो मेरा जो है वो स्टॉप लॉस एग्जैक्ट इसके नीचे कि भैया जैसे ही कैंडल यहाँ नीचे क्लोज होती है अपन भाग लेंगे। अगर कैंडल इसके नीचे क्लोज नहीं होती, अब देखो तुम्हें कैंडल जब देखनी होती है ना तो तुम्हें डेली या थ्री डे उस टाइम के ऊपर देखना। फिलहाल तुम देख सकते हो क्या कर रहा है वो, परफेक्ट सपोर्ट के ऊपर बैठा है। सो हम लोग स्टिल वेट करेंगे क्योंकि मंडे आ जाए, ओके, गैप अप डाउन जो है वो हो जाए, उसके बाद हम लोग जो है वो इसे यहाँ कुछ पकड़ लेंगे 75 सेंट्स के अराउंड, और फिर भैया हम वेट करेंगे वापस 80 के ऊपर जाए और एक सौ सैंतालीस तक ये जाए, 147 तक। ओके, अब दूसरा टोकन है वो है आर्बिट्रम। तुम सबको पता है ये भी मेरा one of the favourite tokens है। क्यों है? जैसा कि मैं बार बार बोलता हूँ, फंडामेंटल्स देखो मेरे भाई। अक्टूबर 2022 जुलाई में जो है ये टोकन थोड़ा पिटा था, पिटा क्या मतलब इसका टीवीएल जो है वो कम हुआ था। अब उसके बाद इस टोकन का टीवीएल जो है जुलाई 2023 से लेके अभी के करंट टाइम तक इसका टीवीएल सिर्फ और सिर्फ बढ़ा है।
ओके, अब यहाँ तो टीवीएल बढ़ गया, ठीक है, जुलाई 2022 से लेके करंट टाइम तक। इस टोकन का चार्ट अब एक बार देखो कि क्या हुआ। ओके, सो कहाँ गया भैया हमारा आर्बिट्रम। हम्म, अब चार्ट में हम लोग चेक करते हैं कि क्या हुआ। सो इसको मंथली टाइम फ्रेम पे ले जाते हैं और 2022 जुलाई I think March, okay so 2022 भैया उसका टीवीएल पहले था बट टोकन बाद में लॉन्च हुआ, सो उसका कुछ कर नहीं सकते। सो अपने पास कहाँ जैन 2023 से तुम देख सकते हो या 2023 का चार्ट तुम देख सकते हो। ओके, चाहे टीवीएल बढ़ रहा है बट टोकन का प्राइस पिट रहा है। ओके, सो ये तुम्हें क्या बताता है कि यार ये तो फंडामेंटल्स और प्राइस में डाइवर्जेंस है। जैसे कि मैंने अभी बोला, एप्पल बढ़ रहा है बट सेल्स टूट रहे हैं। ओके, टीवीएल इसका पैसा आर्बिट्रम के पास बढ़ रहा है बट स्टॉक प्राइस टूट रहा है। ओके, सो इसका क्या मतलब है, ये होती है बाइंग अपॉर्चुनिटी। ओके, बहुत जबरदस्त बाइंग अपॉर्चुनिटी। अब फिलहाल ये चार्ट अगर तुम देखोगे तो बड़ा ही क्रिस्टल और क्लियर चार्ट है। देखो मेरे पास यहाँ पे इतना कुछ खास है नहीं क्योंकि इतना पुराना जो है वो crypto नहीं है, बट मंथली टाइम फ्रेम पे अगर तुम देखोगे तो 61 सेंट्स जो है वो अब मेरा सपोर्ट है। मुझे क्या करना है, 61 पे इसको पकड़ना है। राइड कहाँ तक करना है, यहाँ 79 तक। डिपेंड्स कि तुम्हारा तुम्हें कितना प्रॉफिट चाहिए और कितनी देर तक तुम पैसा लगा के रखना चाहते हो। ओके, मैं इतनी जल्दी नहीं निकलूँगा क्योंकि मुझे पता है कि ये महज <clears throat> एक से डेढ़ हफ्ते या दो हफ्ते की बात है। ये टोकन इजीली मुझे एक डॉलर के पास मिलेगा। प्रीवियस हाई तोड़ेगा कि नहीं, 1.58 सेंट्स के पास जाएगा कि नहीं, वो तो भैया उस टाइम पे मार्केट को देख के समझ में आएगा। बट एटलीस्ट तुम्हें क्विक 90%, जैसा कि मैंने अगेन बोला, तुम्हें ज्यादा ट्रेड्स नहीं चाहिए, तुम्हें कुछ ट्रेड्स चाहिए जो तुम्हारा पैसा डबल करे, और ये दो टोकन्स है जो इजीली तुम्हारा पैसा डबल करेंगे। Okay, but again financial advice नहीं है, सो अपनी रिसर्च करो और उसके बाद ही बाय करो। और मेरे भाई प्रॉफिट्स बुक करना। ओके, वो बिल्कुल बुक करना। अब मैं तुम्हें वो भी बताता हूँ कहाँ कहाँ करने हैं। सोलाना हम लोगों ने 115 120 के पास बाय किया, 208 पे आ गया है। मैं 40% प्रॉफिट बुक कर रहा हूँ। ओके, DOGE कॉइन में हम लोगों ने 5 के 6 सेंट्स के पास पकड़ा है, अभी 24 सेंट्स के पास आ गया, 6 गुना मेरा पैसा हो गया है। 4 गुना पैसे मैं यहाँ बुक कर रहा हूँ। 36 सेंट्स के ऊपर मैं पूरा क्लोज कर दूँगा, मुझे नहीं वेट करना है कि एक डॉलर तक जाएगा कि नहीं जाएगा। XRP मैंने हमेशा बोला तुम्हारे पोर्टफोलियो में होना चाहिए। ये तो मेरे भाई मार्केट कैसी भी रही, इस टोकन ने हमारे गेन्स नहीं तोड़े, और ये भी 30 सेंट्स के पास इसको मैं बेचूँगा। ओके, फिलहाल प्रॉफिट बुक नहीं कर रहा हूँ। एवेलॉन्च शुरू हुआ है। ChainLink हमारा सबसे प्यारा टोकन, आज ही मैंने ट्रेड इसमें क्लोज किया है। ओके, और 131% प्रॉफिट के ऊपर मैंने ट्रेड क्लोज किया है ChainLink में।
ओके, अब तुम कहोगे भैया मार्केट इतनी अच्छी तो तुमने LINK में ट्रेड क्लोज क्यों किया? सो वो भी मैं तुम्हें बताता हूँ। देखो जब तुम ट्रेड में हो ना और तुम प्रीमियम पे कर रहे हो तो तुम्हें थोड़ा स्मार्ट होना पड़ता है। यहाँ ये कहाँ गए यार, हमारी मूविंग एवरेजेस नहीं है क्या? ओके, तो एक मिनट के लिए मैं मूविंग एवरेजेस लेता हूँ। सो यहाँ तुम्हें समझाता हूँ। सो अगर तुम देखोगे ना ये रेड कैंडल, ओके सॉरी ये रेड लाइन, ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग इंडिकेटर है। ये क्या करेगी कि बिट को, इसको ChainLink को थोड़ा यहाँ से नीचे पुश करेगी। ओके, हो सकता है मतलब वो होगा ही, LINK ब्रेक भी करेगा उसको। लेकिन जब तुम ट्रेड में हो तो तुम्हें प्रीमियम क्यों पे करना ना मेरे भाई, उसको वो पुश कर लेने दो। उसके पुश के बाद जो है हम लोग वापस खरीद लेंगे। सो दो यहाँ पे मूविंग एवरेजेस है। वाइट जो बहुत बहुत स्ट्रांग है वो है भैया तुम्हारी मूविंग एवरेज 200। ओके, और दूसरा जो है वो है, अब पता नहीं आ रही होगा कि नहीं, हाँ दूसरा जो है वो मूविंग एवरेज 100। दोनों बड़ी स्ट्रांग है और दोनों पुश करेंगी नीचे और उसको, और ये वापस कहाँ आएगा कुछ 12.40 के अराउंड, जहाँ हम लोग वापस ट्रेड में एंट्री लेंगे। और मेरे भाई फिर हम लोग जो है वो वापस चलेंगे उन्नीस डॉलर तक, क्योंकि वो उसका नेक्स्ट टारगेट है। सो ये ट्रेड्स है जो मैं लेता हूँ। ओके, अब ये मैंने आज क्लोज किया, अब दो नए ट्रेड ओपन करने, जैसे कि मैंने बताया mantle और arbitrum के ऊपर ChainLink के लिए मैं वेट करूँगा। बट मार्केट बहुत बहुत ओवर हीटेड हो रही है, अभी टाइम है, ठीक है, नवंबर दिसंबर प्रॉब्ली हाइट ही चलेगी, लेकिन प्रॉफिट्स बुक करते चलो, पैसा जो है वो साइड पे रखो और भैया ऐश करो। <laughs> ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। तुमसे जल्द मुलाकात होगी मेरे दोस्तों। Thank you so much.